हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपको बताऊंगी दो cup milk powder से घर में एक किलो Barfi कैसे बनाएं। आप वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करें, वीडियो को फुल वॉच करें, तभी आप इसी तरह से एकदम परफेक्ट Barfi बना के तैयार कर पाएंगे। इसको बनाना बहुत ही ईजी है, ये बिल्कुल halvai style हम बनाएंगे, एकदम परफेक्ट बन के तैयार होगी आपकी Barfi. ये Barfi बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होगी अगर आप इस तरीके से इसको बनाएंगे तो। इसका टेस्ट आपको बिल्कुल मार्केट जैसा लगेगा। अगर आप सारे स्टेप फॉलो करके इस मिठाई को बनाएंगे तो आपकी मिठाई भी एकदम मार्केट स्टाइल बनके तैयार होगी और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगी। तो इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो चलते हैं इसको बनाने की तरफ। ये मैंने एक बाउल ले लिया है, इसमें हम दो Cup milk powder लेंगे। milk powder आप कोई सी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हो, मैं नेस्ले का milk powder यूज़ कर रही हूँ। ये मैंने आधा कटोरी रिफाइंड ऑयल डाल दिया है इसमें। आप इस जगह पे घी का भी यूज़ कर सकते हो, वो चॉइस है आपकी। इसको मैं अच्छे से इसमें मल लूँगी, मिला लूँगी इसको और एक तरफ रख दूँगी। इसकी चाशनी बना लेते हैं। चाशनी के लिए मैंने दो कटोरी चीनी ले ली है। आप कोई बर्तन ले लें, उसी से आप सारा मेजरमेंट करें। एक कटोरी में पानी डाल दूँगी इसमें। पानी का यूज़ आप ज़्यादा ना करें, वरना चाशनी बनाने में आपको बहुत टाइम लगेगा। दो कटोरी चीनी में मैंने एक कटोरी पानी यूज़ करा है। अब इसको मीडियम फ्लेम पे इसी तरह से हम पका लेंगे। जिस हिसाब से आप milk powder यूज़ करें उसी हिसाब से इसमें चीनी भी यूज़ करें। milk powder मैंने दो कटोरी यूज़ किया था, उसी में मैंने दो कटोरी चीनी भी यूज़ करी है चाशनी बनाने के लिए। इसमें मैंने फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर डाल दिया है। आप इसमें केवड़ा पाउडर का भी यूज़ कर सकते हो, उससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा हो जाएगा, खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। चाशनी हम चेक कर लेते हैं हमारी चाशनी बनके तैयार हुई है या नहीं। इसको अच्छे से आप फूंक मार के फिर चेक करें, वरना आपका हाथ जल जाएगा। इस तरह से एक तार की चाशनी हमारी बनके तैयार होगी। हमारी चाशनी एकदम परफेक्ट तरीके से बनके तैयार हुई है। ऐसी चाशनी हमको तैयार करनी है। अगर आप इस तरीके से चाशनी बना के तैयार करेंगे तो चाशनी आपकी एकदम परफेक्ट बन के तैयार होगी। जो मैंने milk powder रखा था एक साइड में, वो इसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम एकदम लो कर दें आप और इसको कंटिन्यू इसी तरह से मिलाते रहें। इसी तरीके से आप इसको कंटिन्यू मिलाते रहें। अगर आप कंटिन्यू नहीं मिलाएंगे तो इसमें लम्स बन जाएंगे और वो लम्स फिर अच्छे नहीं लगेंगे। इसको चलाते रहें ऐसे ही, वरना ये नीचे से लग जाएगी और आपकी Barfi का कलर चेंज हो जाएगा। अब मैंने एक प्लेट ले लिया, आप आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप वो ले सकते हो। इस पर पहले आप ऑयल या घी लगा सकते हो, ज़रूर लगाएं। अगर आपके पास बटर पेपर है तो बटर पेपर आप लगा सकते हो। ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं मैंने कुछ अपनी चॉइस से, आप अपनी चॉइस से कुछ भी ले सकते हो उसमें। इस तरीके से इसमें सारे में स्प्रेड कर देंगे हम। और जो हमने पेस्ट बना के रखा था वो इसमें डाल देंगे। पेस्ट को आप हल्का गर्म डालें, ज़्यादा ठंडा ना डालें इसमें। अगर आप हल्का ठंडा रखेंगे इसको तो ये Barfi आपकी एक से दो घंटे के अंदर बनके तैयार हो जाएगी। अगर आपके पास ड्राई फ्रूट्स नहीं है तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। ये मैं चम्मच से इसको सेट कर लूँगी चारों तरफ। आप किसी भी चीज़ से इसको सेट कर सकते हो। करने के बाद इसको आप रूम टेम्परेचर पे छोड़ दें एक से डेढ़ घंटे के लिए, ये बनके तैयार हो जाएगी। इसको फ्रीज़ में रखने की ज़रूरत नहीं है, ये बाहर ही बनके सेट हो जाएगी एकदम अच्छे से।
Barfi मेरी सेट हो चुकी है, बहुत अच्छी तरीके से सेट हुई है ये। अब इसको हम पलट लेंगे, अपनी ट्रे को हम इस तरीके से पलट लेंगे। अगर आप बटर पेपर का यूज़ करते हो तो ये बहुत ही आसानी से निकल के तैयार हो जाएगी। अब मैंने इसको पलट लिया है तो देखिए ये कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। इस Barfi को बनाने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला। अब इस Barfi की हम कटिंग कर लेते हैं। कटिंग आप अपने हिसाब से कोई सी भी कर सकते हैं, इसको कोई सा भी शेप दे सकते हैं। इसको आप डायमंड शेप भी दे सकते हैं, स्क्वायर शेप भी दे सकते हैं। मैं इसको ये चौकोर वाला शेप दे रही हूँ। आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा साइज़ कोई भी दे सकते हैं। Barfi के पीस हमारे एकदम आसानी से कट रहे हैं। ये Barfi हमारी एकदम सॉफ्ट बन के तैयार हुई है। कटिंग में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है, बहुत ही अच्छी बन के तैयार हुई है। इस तरीके से मैं सारी Barfi काट लूँगी। और Barfi के पीस देखिए हमारे कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। जब आपका कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें, मुझे एक प्यारा सा कमेंट करें और ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.